इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि आप Gmail में अर्चीव हुए email को वापस कैसे ला सकते हैं। फ्रेंड्स, होता क्या है कि जब आप अपने Gmail को ओपन करते हैं तो दोस्तों इसमें आपके जो है कई इंपॉर्टेंट email होता है, लेकिन दोस्तों कभी क्या होता है कि आपका फिंगर जो है लेफ्ट या फिर राइट की तरफ स्क्रॉल होता है, तो दोस्तों हो सकता है कि आपको वो इंपॉर्टेंट मेल यहाँ से जो है अर्चीव हो जाता है। क्योंकि दोस्तों जब आप उंगली को स्क्रॉल करते हैं तो आपने देखा मैंने जैसे ही स्क्रॉल किया तो फिर वो email जो है अर्चीव हो गया। लेकिन दोस्तों वो email क्योंकि आपके काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो दोस्तों ऐसे में अगर आप जो है अपने अर्चीव हुए email को वापस लाना चाहते हैं तो कैसे वापस ला सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको Gmail में आ जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स ऊपर आपको यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक कर देना है। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद नीचे आना और नीचे आपको यहाँ ऑल मेल का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स वहां से जो भी email अर्चीव होगा तो दोस्तों वो email जो है यहाँ पर आ जाएगा। जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं अभी जो है मैंने उस email को अर्चीव किया था, तो आप देख सकते हैं कि वो email यहाँ पर आ चुका है। अब फ्रेंड्स आपको इसे वापस लाने के लिए आपको इस पर अपने फिंगर से लॉन्ग प्रेस करना है। उसके बाद ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको ये मूव टू इनबॉक्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका ये email वहीं पर वापस चला आएगा। तो अब आप देख सकते हैं कि ये email यहाँ पर वापस आ गया है। तो इस तरीके से आप Gmail में अर्चीव हुए email को वापस ला सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को एक लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।